Assalam o Alikum everyone and welcome back to my channel. तो आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज मेरे पास एक बहुत बड़ा खूबसूरत सा 24 inches that is 2 feet silicone mould है जिससे हम टेबल टॉप बनाएंगे। तो ये बहुत दिनों से मैं करना चाह रही थी, तो फाइनली मुझे टाइम मिला और मैं इस पर आज फ़र्स्ट टाइम ट्रायल दे रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने अपने सिलिकॉन मोल्ड में ट्रांसपेरेंट कोट ऑफ रेजिन डाला थोड़ा सा, और with the help of my silicone spatula, silicone brush मैं इसको इवनली स्प्रेड कर रही हूँ। जब भी आप इतने बड़े प्रोडक्ट्स पे काम करें, इतने बड़े सिलिकॉन पीस पे काम करें मोल्ड पे, तो मेक श्योर करें कि सरफेस अच्छे तरीके से इसकी क्लीन हो। आई नो इतने बड़े पीसेस पे अक्सर सफाई करना एक हेक्टिक हो जाता है, but you have to make sure that the surface is clean. यहाँ पर अब मैंने ट्रांसपेरेंट कोट करने के बाद ये कुछ स्टोन्स मैंने मंगवाए थे, ये किसी भी एक्वेरियम शॉप पे आपको मिल जाएंगे। आ, ये मैंने दराज से मंगवाए थे। इसमें मेरे पास ब्राउन है, ब्लैक है, वाइट है। तो ये बेसिकली डेकोरेटिव स्टोन्स होते हैं जो कि एक्वेरियम्स में रखते हैं, तो इतने ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है और अच्छा इफेक्ट देते हैं। तो मैंने ये जो है साइड्स पे इसको रैंडमली स्प्रेड किया है। जो मेरा गोल है इस टेबल का, वो ये अंडर वाटर सीन मुझे दिखाना है और इसके लिए मैं बहुत मज़े मज़े की चीज़ इसके अंदर ऐड करूँगी। It was a fun project, it was so fun to work on. अब यहाँ पर मैं दूसरे कलर के स्टोन्स ऐड कर रही हूँ। ये ब्लैक कलर में है, स्मोकी ग्रे कह लें आप। और उसके बाद मैं यहाँ पे कुछ पेबल्स एंड स्टोन्स ऐड करूँगी ताकि एक अंडर वाटर फील आए। ये सारी चीज़ें हर जगह बहुत इजीली अवेलेबल हैं। वैसे अगर आप बाहर नहीं जा सकते तो आप दराज से मंगवा लें या फिर डिफरेंट क्राफ्ट शॉप है जहाँ पे और सस्ता मिल जाएगा आपको। तो ये स्टोन्स और इस तरह के जो छोटे छोटे स्टोन्स होते हैं, क्रिस्टलाइज स्टोन्स होते हैं, ये सब अब बहुत अवेलेबल हैं। I don't know any specific shop, लेकिन जहाँ से भी आपको आप लेना प्रेफर करें। अब यहाँ पे मैं सी शेल्स ऐड कर रही हूँ और ये थोड़े बड़े साइज़ के हैं तो मैं इसको हटा रही हूँ क्योंकि मुझे पता है कि बाद में जब मैं सैंडिंग करूँगी ये मुझे टफ़ टाइम देंगे, क्योंकि मेरे जो वैसे तो ये वन इंच की तकरीबन इसकी सिलिकॉन मोल्ड की थिकनेस है, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा अगर मैं रख लूँगी तो फिर जो बेस है वो बम्पी ज़्यादा हो जाएगी। वैसे भी डेकोरेटिव टेबल्स होती हैं, इसके अंदर थोड़े पार्टिकल्स वगैरह जो स्टोन्स होते हैं वो थोड़े से पॉइंटेड होते हैं on the surface, but still will make sure कि बहुत ज़्यादा ना हो। अब यहाँ पे मैंने बड़े वाले हटा के छोटे वाले जो मीडियम साइज़ के सिलिकॉन सॉरी मीडियम साइज़ के जो सी शेल्स हैं मैं वो ऐड कर रही हूँ। आप अगर इसको थोड़ा सा एब्स्ट्रैक्ट या फैंटेसी करना चाहें, फैंटेसी थीम रखना चाहें, तो you can even paint sea shells with different pigments और उसके ऊपर आप पिगमेंट्स ब्रश ऑफ भी कर सकते हैं, तो वो एक खूबसूरत इफ़ेक्ट देगा। मैंने क्योंकि एक नेचुरल रखना था तो मैंने नहीं किया। यहाँ पे मैंने वाइट सैंड डाला और ये बहुत खूबसूरत है, ये क्रिस्टलाइज्ड है, शाइन भी करती हैं, तो मैंने ये डाला।
साइडों पे। ये इतना विजिबल नहीं होती, लेकिन एक हल्की सी स्पार्कल जब आप इस पर रेजिन पोर करेंगे तो उससे आती है। तो I really like the effect of the white sand that I am adding right now. ये ओरियो है और ये मेरे साथ हेल्प करा रही थी। यहाँ पर मैंने अल्कोहल इंक लिया है। ये चाइना से मिल लिया था मैंने अली एक्सप्रेस से, बट ये भी मिलता है यहाँ पे काफ़ी क्राफ्टर्स के पास। तो मैंने सिलिकॉन मोल्ड में अब मैं, मेरा जो नेक्स्ट लेवल है, नेक्स्ट प्लान है, मैं इसमें अल्कोहल इंक बिल्कुल हल्का शेड ताकि ट्रांसपेरेंसी रहे, मैं वो ऐड करूँगी। अच्छा, यहाँ पर आप ये भी कर सकते हैं कि पहले आप इसको जो आपने फ़र्स्ट लेयर करी है उसको आप छोड़ दें, ड्राई होने दें, उसके बाद आप सेकंड लेयर करें। आप ये भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने डायरेक्टली इसके ऊपर पोरिंग कर दी। और it's totally up to you, आप अगर इसको ड्राई करके करना चाहें, नेक्स्ट डे करना चाहें तो you can do that as well. मैंने क्योंकि डायरेक्ट कर दी थी क्योंकि मुझे इतना ज़्यादा लेयर वर्क नहीं करना था। और यहाँ पर मैंने <clears throat> एक्सक्यूज़ मी, यहाँ पर मैंने अल्कोहल इंक डाली ब्लू शेड में और बहुत हल दो तीन ड्रॉप्स डाले हैं ताकि ट्रांसपेरेंसी रहे, ओपेक मुझे नहीं करना। और यहाँ मैंने जो है आ, उसको अच्छे से मिक्स करने के बाद रैंडमली इसको फ्लो कर दिया। क्योंकि ये डीप पोर्शन है तो जो सेंटर पार्ट होगा थोड़ा सा डार्कर होगा और साइड्स थोड़ी सी इसकी डल हो, मतलब लाइटर होंगी। तो यही मेरा प्लान है करने का। अभी मैंने दोबारा डाला है और अच्छा, यहाँ पर देखें, दिखने में तो बहुत इजी लगता है कि आप सिंपल पोरिंग करें, but you have to make sure that your resin is levelled, क्योंकि स्टोन्स है ना साइडों पे और बीच में आपके शेल्स भी आ रहे हैं, तो you have to make sure that the resin is equally you know spreading equally everywhere. ये ना हो कि एक जगह ज़्यादा हो एक जगह कम हो जाए, ऐसे नहीं करना है। यहाँ आप देख सकते हैं कि मैंने थोड़ा डार्कर शेड ऑफ रेजिन बनाया है, इसमें मैंने पिगमेंट यूज़ किया है। It's not an alcohol ink, it's not a tint, it's simple resin pigment. और ये मैंने यूज़ किया है, I think it was sparkle blue. और उसके बाद मैंने हीट गन की हेल्प से इसको इवनली स्प्रेड किया। प्रीवियसली अगर आपने देखा हो तो मैंने हीट गन नहीं यूज़ की थी, ये मैंने इस प्रोजेक्ट में first time heat gun use की है। आ, इसका रीज़न ये है कि मैं चाह रही थी एक साथ ही हीट गन हो, एक साथ ही बबल बर्स्ट हो, और मैंने कोई गैप नहीं लिया था, क्योरिंग स्टार्ट नहीं हुई थी। और अच्छे तरीके से मैं इसको स्प्रेड कर रही हूँ। स्पेशली ये जो स्टोन्स के आसपास की जो जगह होती है ना, यहाँ पर अक्सर बबल्स फॉर्मेशन होने लगती है, तो उस पर मैं ज़्यादा मेक श्योर कर रही हूँ कि बबल्स फॉर्म ना हो। अब यहाँ पे मैं transparent coat of resin pour कर रही हूँ। ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा इफेक्ट देता है, ये मैंने पहले भी यूज़ किया है अपनी प्रीवियस वीडियोस में, अगर मेरी प्रीवियस वीडियोस में अगर आप देखें तो यहाँ पर मैं जो हूँ ट्रांसपेरेंट रेजिन कर रही हूँ। तो Basically I am just having fun with it क्योंकि if you are into beach art अगर आपको ओशंस बनाना पसंद है तो तो उनके लिए तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट साबित हो सकता है। और I am just having fun with it मैं अपनी स्पैचुला की मदद से, जो सिलिकॉन स्पैचुला है ब्रश है, एक इंटरेस्टिंग पैटर्न बनाने की कोशिश कर रही हूँ। So just play around with it what do whatever you feel like texture बनाएँ एक्सपेरिमेंट करें तो मज़ा भी आएगा रिलैक्सिंग भी रहेगा। यहाँ पर मैं इवनली स्प्रेड भी कर रही हूँ अपने epoxy रेजिन के हर तरफ से लेवल हो और मैं टेक्सचर भी बना रही हूँ इससे ताकि एक अंडर वाटर लुक आए, एक एक स्टैटिक लुक ना आए, लगे कि वेव्स हैं और इधर से उधर सर्कुलर मोशन में नज़र आए ब्लूज़ के कहाँ जा रहे हैं। तो it just whatever you feel like.
ये प्यारी सी फ़िश है जो मैंने सिलिकॉन मोल्ड से बनाया है, ये अभी अभी मैंने डीमोल्ड करी है और ये प्योर अभी पूरी तरह से क्योर्ड नहीं है, ये भी रबर फॉर्म में है। और इसको यहाँ पे रखने के बाद, अपनी टेबल टॉप पे रखने के बाद मैं इसकी फिन और टेल्स को अपनी फिंगर के हेल्प से जो है ना इसको कोशिश करूँगी कि मैं इसको थोड़ा शेप इसकी चेंज कर दूँ।
अब ये नेक्स्ट डे है और यहाँ पर अब मैं ट्रांसपेरेंट कोट दोबारा करूँगी। यहाँ पर मैंने बहुत प्यारी सी एक फ़िश रखी हुई है, ये मैंने मोल्ड लिया था अली एक्सप्रेस से <clears throat> और इसके ऊपर मैंने मोल्ड पर ही पहले जो है ड्राई पिगमेंट ब्रश कर दिया था मैंने उस पर, क्योंकि गोल्ड फ़िश बनाई है तो गोल्डन ऑरेंज, थोड़ा पिंक, थोड़ा क्रोम, दो तीन शेड्स मिला के मैंने इसके ऊपर ट्रांसपेरेंट रेजिन डाल दिया था, तो ये इस तरह से बनी है। और उसके बाद मैंने जब इसको रखा था तो ये सेमी क्योर थी, तो मैंने इसको थोड़ा सा इसको टेल वेल को मैंने इसको टेढ़ा मेढ़ा करके इसको रखा ताकि लगे कि she is swimming, she is under water. यहाँ मैंने इस पर ट्रांसपेरेंट कोट किया है। लाइक I said, मैं इस पर मज़ीद ब्लू नहीं ऐड करूँगी, ब्लू इज़ इनफ। और इधर जहाँ पे स्टोन्स हैं वहाँ पे मैंने पहले पोर किया ताकि कोई भी पॉइंटी नो स्टोन या कोई भी ऐसा पार्टिकल आ रहा है तो वो कवर हो जाए, अंडर अंडर रेजिन चला जाए। Now I am pouring resin on my table top. It's completely transparent. If you want you can add a hint of blue again, but ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी ब्लू है। बट अगर आप कुछ और थीम बनाना चाह रहे हैं तो आप you can you can do whatever you want to do. But before doing anything, before working on such big big project जिसके अंदर आप इतना ज़्यादा रेजिन डाल लें, तो पहले से प्लान करके रखें कि आपको करना क्या है। ऐसा नहीं हो कि काम करते वक्त आप आ, ये भी करना है वो भी करना है। इस तरह से क्या होता है कि चीज़ें ख़राब भी हो सकती है, मेस्टअप भी हो सकती है। And if you are working with such an expensive products, raw material इतना एक्सपेंसिव है, तो ये आप थोड़ा सा सेंसिबली सेंसिबल होके करें। अब यहाँ मैंने कोट कर दिया है, see how pretty it looks, कितना ट्रांसपेरेंट एंड कितना शाइनी ये लग रहा है। अब यहाँ पर मैं एक और काम करने वाली हूँ।
मैंने सोचा कि अब इसमें हम थोड़ी थोड़ी वेव्स भी ऐड करेंगे ताकि एक कंप्लीट लुक आए। तो यहाँ मैंने वाइट पेस्ट ओपेक पेस्ट वो लिया और इस तरह से मैंने उसको थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में पोर कर दिया। अब देखेंगे अंडर वाटर है और थोड़ी बहुत वेव्स बनानी है तो इसमें मुझे बहुत ज़्यादा जैसे बीच में हम शोर में हम जो बनाते हैं उस तरह की मुझे वेव्स नहीं बनानी थी। मुझे ये ऐसी देनी थी कि लगे कि वेव्स क्रैश कर रही हैं और एक एब्स्ट्रैक्ट सा लुक आए। मुझे ये नहीं था कि <clears throat> जैसे एक नॉर्मली सी शोर पे होता है, जैसे वेव्स आ रही होती है वापस जा रही होती है। It was not it was not my plan basically. तो यहाँ पे मैंने वाइट पेस्ट डाल के हीट गन से मैंने जो है uh, इस पर उसको स्प्रेड करने शुरू कर दिया। और मैंने ज़्यादा हीट गन यूज़ नहीं करी है, फ़र्स्ट कोट किया था, फिर उस पर थोड़ी बहुत करी, फिर सेकंड कोट पे मैंने सिर्फ बबल बस किए। Now I am going to use heat gun क्योंकि मुझे इसमें वेव्स इफ़ेक्ट देना है। तो अब मैं इस पर करूँगी अच्छा खासा हीट गन का यूज़। और एक मैंने इस तरह से पहले दिया ताकि एक आ, एक क्लाउडी सा लुक आए। जो ये वाइट पिगमेंट जो फ़िश को ओवरलैप कर रहे हैं इसका कोई मसला नहीं है। इसको अगर इस तरह की कोई सिचुएशन आ जाए, कोई डिज़ाइन पे आपका आप वेव्स बना रहे हैं और डिज़ाइन पे वाइट पिगमेंट आ जाए तो उस जगह पर आप ट्रांसपेरेंट रेजिन डाल दें तो वहाँ से ऑटोमेटिकली वो जो कलर है वो हट जाता है। मैंने यहाँ पे स्टोन्स के चारों तरफ जो है पिगमेंट पोर किया था और हीट गन से मैंने इसको फिर आ, इस तरह से इसका इफेक्ट दिया ताकि लगे कि वो समंदर सॉरी जो स्टोन्स के आ, के आसपास जो है ना वेव्स क्रैश कर रही हैं। मैं मज़ीद हीट गन यहाँ पे ऐड कर रही हूँ ताकि अच्छे तरीके से जो है मेरे वेव्स सेल्स दें और अच्छे तरीके से स्प्रेड आउट हो जाएं। अब ये नेक्स्ट मॉर्निंग की क्लिप है और ये क्योर हो चुकी है और अब मैं इसको अनमोल्ड करने वाली हूँ। ये वेव्स का क्लोज शॉट है, देखिए कितनी खूबसूरत इफ़ेक्ट आया है इस पर। और अब हम जो है इसको अनमोल्ड करेंगे। और जो मैंने बताया था कि फ़िश के ऊपर जो कलर पिगमेंट आ गया था तो मैंने इसके बाद ट्रांसपेरेंट देखें पोर किया तो नाउ फ़िश बिल्कुल क्लीन हो चुकी है, मतलब वहाँ से सारा जो वेव्स थे वो रिमूव हो गए। अभी मैंने इसको अनमोल्ड कर दिया। ये बहुत ईज़िली अनमोल्ड हो गया था क्योंकि न्यू मोल्ड है।
और ये बहुत ही खूबसूरत लुक दे रहा है, लेकिन अभी ये कंप्लीट नहीं है। अभी हमने इस पर ट्रांसपेरेंट कोट डालना है और इसकी साइड्स को हमने, सॉरी, ट्रांसपेरेंट कोट डालने से पहले हमने इसको अच्छी तरीके से सैंड करना है ताकि टेबल बिल्कुल लेवल हो। और उसके बाद हमने इसके ऊपर दोबारा एक कोट ऑफ रेजिन करना है ट्रांसपेरेंट। थिकनेस भी इसकी अच्छी खासी है, तकरीबन वन इंच के करीब करीब हो गई थी। अभी सेकंड लास्ट कोट डालने के बाद ही मज़ीद थिक हो जाएगी। And I was in love with this one और मैं नहीं एक्सपेक्ट करी थी इतनी प्यारी लगेगी।
यहाँ पर मैं सैंडिंग कर रही हूँ अपने टेबल टॉप की। मैंने, मैं वेट सैंडिंग करती हूँ। पहले मैंने बेस को थोड़ा सा वेट रखा। आप स्प्रे गन से भी इसको वेट कर सकते हैं। और मैं यहाँ पे जो ग्रेड पेपर यूज़ करूँगी वो eighty, hundred, two hundred, four hundred and I think मैंने उसके बाद जो है फोर हंड्रेड के बाद एट हंड्रेड करके मैं थाउजेंड पे ले आई थी। तो उसमें ही मेरा जो है ना ये अच्छे तरीके से जो है बेस इसका स्मूथ हो गया था।
यहाँ पर मैं ट्रांसपेरेंट कोट करने वाली हूँ। मैंने उससे पहले कोट करने से पहले बेस पे लिक्विड लेटेक्स अप्लाई किया हुआ है ताकि जो ड्रिपिंग होगी वो नीचे ड्रिप हो तो लेटेक्स जो है रेजिन को स्टिक नहीं होने दे। तो मैंने लिक्विड लेटेक्स लगा दिया है पीछे और उसके बाद जो है मैं जो हूँ ट्रांसपेरेंट कोट करने लगी हूँ। और हर तरीके से अच्छा मैं जब सैंडिंग की थी तो मैं मेक श्योर करी थी कि जो स्टोन्स हैं और फ़िश है स्पेसिफ़िकली ये ख़राब नहीं हो। तो मैं बहुत ध्यान से इसको सैंड करी थी, इसलिए मैंने मशीन का ऑप्शन नहीं लिया, मैंने हैंड सैंडिंग करी। हैंड सैंडिंग में थोड़ी बहुत टाइम लग जाता है और बहुत मेहनत लगती है, लेकिन इवेंचुअली रिज़ल्ट जो है अच्छा ही होता है अगर आपने सही तरीके से उसकी सैंडिंग करी है तो। ट्रांसपेरेंट कोट पोर करने के बाद मैंने सिलिकॉन ब्रश लिया और ये हर जगह अवेलेबल होता है और इससे मैंने अच्छी तरीके से रेजिन को इवनली डिस्ट्रीब्यूट कर दिया पूरी टेबल पे, सो that जो है रेजिन हर जगह इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए। This is the final look. So if you like this video, please subscribe to my channel, like this video and share it with your friends. और अगर आपको कोई भी सवाल है या कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे instagram पे इनबॉक्स कर सकते हैं या facebook पे इनबॉक्स कर सकते हैं। टिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़।